जी हां दोस्तों, साउथ अफ्रीका की टीम को बुरी तरह से हराकर T20 सीरीज को अपने नाम करने के बाद अब हमारी भारतीय टीम इंग्लैंड के टीम के साथ पांच मैचों की T20 सीरीज खेलने वाली है, जिसका शेड्यूल बीसीसीआई ने कब के ही जारी कर दिया था। लेकिन दोस्तों, अब बीसीसीआई ने इंग्लैंड के खिलाफ पांच मैचों की T20 सीरीज के लिए भारतीय टीम के फाइनल स्क्वाड घोषित कर दी है। जी हां दोस्तों, कल हुई बैठक में बीसीसीआई ने इंग्लैंड के खिलाफ T20 सीरीज के लिए भारतीय टीम के पंद्रह सदस्यों के फाइनल स्क्वाड का ऐलान कर दिया है और बीसीसीआई ने भारतीय टीम की स्क्वाड में ऐसे ऐसे खतरनाक खिलाड़ियों की एंट्री करा दी है, जिसके अब भारतीय टीम के स्क्वाड में शामिल हो जाने के बाद भारतीय टीम की स्क्वाड इंग्लैंड के टीम के खिलाफ काफी ज्यादा मजबूत हो गई है, जिसे देखने के बाद इंग्लैंड के टीम के अभी से ही पसीने छूटने लगे हैं। जी हां दोस्तों, बीसीसीआई ने इंग्लैंड के टीम के खिलाफ भारतीय टीम के स्क्वाड में जिन जिन पंद्रह खतरनाक और घातक खिलाड़ियों को शामिल किया है, वह सभी खिलाड़ी इंग्लैंड की टीम को भी पांचों ही T20 मुकाबले में बुरी तरह से कुचल कर रख देंगे। तो आखिर दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाफ खेले जाने वाले चार मैचों की T20 सीरीज के लिए बीसीसीआई ने भारतीय टीम के स्क्वाड में किन किन पंद्रह खतरनाक और घातक खिलाड़ियों को शामिल किया है, बताएंगे पूरी खबर। साथ ही दोस्तों, इस वीडियो में यह भी बताने वाले हैं कि भारत और इंग्लैंड के बीच यह पांचों ही T20 मुकाबला कब, कहां और कितने बजे से किस चैनल पर लाइव दिखाया जाएगा। लेकिन दोस्तों, इससे पहले आप सभी को क्या लगता है, संजू सैमसन और ऋषभ पंत में कौन सबसे खतरनाक और घातक विकेटकीपर बल्लेबाज है? हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी कीमती राय जरूर दें। साथ ही साथ दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले। तो चलिए दोस्तों, आपका ज्यादा समय न लेते हुए आज के इंटरेस्टिंग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारी भारतीय टीम ने साउथ अफ्रीका में जाकर साउथ अफ्रीका की टीम को हराकर T20 सीरीज को अपने नाम कर चुकी है और अब हमारी भारतीय टीम इंग्लैंड के टीम के साथ पांच मैचों की T20 सीरीज खेलने वाली है और यह पांचों ही T20 मुकाबला हम सभी को काफी ज्यादा रोमांचक और कांटेदार को भी देखने को मिलने वाला है, क्योंकि दोस्तों दोनों ही टीमें T20 फॉर्मेट की सबसे खतरनाक टीम मानी जाती है और दोनों ही टीमों में एक से बढ़कर एक खतरनाक बल्लेबाज के साथ साथ एक से बढ़कर एक घातक गेंदबाज मौजूद है, जो अकेले अपने दम पर अपने टीम को मुकाबला जिताने का दमखम रखते हैं। आपको बता दें कि भारत और इंग्लैंड के टीम के बीच अभी तक T20 फॉर्मेट में टोटल 24 T20 मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें से इंग्लैंड के टीम ने मात्र 11 मुकाबले में जीत हासिल करी है, तो वहीं हमारी भारतीय टीम ने 13 मुकाबले में शानदार जीत हासिल करी है। ऐसे में दोस्तों यहां पर तो हमारी भारतीय टीम इंग्लैंड के टीम पर भारी पड़ती हुई नजर आ रही है। लेकिन दोस्तों इंग्लैंड की टीम को बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना होगा, क्योंकि दोस्तों इंग्लैंड की टीम एक ऐसी टीम है जो भारतीय टीम को कड़ी टक्कर देती है। इसलिए दोस्तों इंग्लैंड की टीम को बिल्कुल भी हल्के में लेना भारतीय टीम पर भारी पड़ सकता है। आपको बता दें कि भारत और इंग्लैंड के टीम के बीच पांच मैचों की T20 सीरीज का पहला T20 मुकाबला कोलकाता के ईडन गार्डन स्टेडियम में खेला जाएगा, जबकि दोस्तों भारत और इंग्लैंड के टीम के बीच दूसरा T20 मुकाबला चेन्नई के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेला जाएगा। वही दोस्तों इस सीरीज का तीसरा T20 मुकाबला राजकोट के सौराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। वही दोस्तों इस सीरीज का चौथा T20 मुकाबला पुणे के महाराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा, जबकि दोस्तों भारत और इंग्लैंड के टीम के बीच आखिरी और पांचवा T20 मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। वहीं दोस्तों अब बात करें कि जब भारत और इंग्लैंड के टीम के बीच यह पांचों की T20 मुकाबला खेला जाएगा तो इस पांचों ही T20 मुकाबले को आप भारत में भारतीय समय अनुसार कब, कहां और कितने बजे से किस चैनल पर लाइव देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि भारत और इंग्लैंड के टीम के बीच इस पांचों की T20 मुकाबले को आप अपने मोबाइल पर जियो सिनेमा पर शाम के सात बजे से लाइव प्रसारण देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों आइए अब जानते हैं कि बीसीसीआई ने इंग्लैंड के टीम के खिलाफ T20 सीरीज के लिए भारतीय टीम की स्क्वाड में किन किन पंद्रह खतरनाक और घातक खिलाड़ियों को शामिल किया है। तो दोस्तों सबसे पहले कप्तान और उपकप्तान की बात करें तो दोस्तों बीसीसीआई ने एक बार फिर से इंग्लैंड के टीम के खिलाफ भारतीय टीम का कप्तान सूर्यकुमार यादव को ही बनाया है, क्योंकि सूर्यकुमार यादव T20 फॉर्मेट में लगातार अपनी कप्तानी से भारतीय टीम को सीरीज जीता रहे हैं। इसीलिए दोस्तों इंग्लैंड के टीम के खिलाफ एक बार फिर से भारतीय टीम की कप्तानी सूर्यकुमार यादव ही करते हुए नजर आने वाले हैं। जबकि दोस्तों उप कप्तान की बात करें तो दोस्तों उप कप्तान की जिम्मेदारी संजू सैमसन के कंधे पर सौंपी गई है। लेकिन दोस्तों आइए अब जान लेते हैं कि बीसीसीआई ने इंग्लैंड के टीम के खिलाफ पांच मैचों की T20 सीरीज के लिए भारतीय टीम की स्क्वाड में किन किन पंद्रह खतरनाक और घातक खिलाड़ियों को शामिल किया है। तो दोस्तों सबसे पहले ओपनर बल्लेबाज की बात करें तो दोस्तों बीसीसीआई ने दो ओपनर बल्लेबाजों को भारतीय टीम के स्क्वाड में शामिल किया है, जिसमें पहला नाम आता है संजू सैमसन का। जी हां दोस्तों, संजू सैमसन भारतीय टीम के कितने खतरनाक ओपनर बल्लेबाज हैं ये तो आप सभी ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ T20 सीरीज में देख ही चुके थे, जहां पर संजू सैमसन ने अपनी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी से साउथ अफ्रीका के टीम के गेंदबाजों को दिन में ही तारा दिखा दिए थे। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि संजू सैमसन ने जहां साउथ अफ्रीका के टीम के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में शानदार शतकीय पारी खेले थे, तो वहीं चौथे टी ट्वेंटी मुकाबले में भी संजू सैमसन साउथ अफ्रीका के टीम के गेंदबाजों के छक्के छुड़ाते हुए कुल छप्पन गेंद को खेलकर छह चौके और नौ गगन चुम्मी छक्कों की मदद से एक सौ सात रनों की शानदार शतकीय पारी खेलकर नाबद लौटे थे। इनके अलावा दोस्तों, संजू सैमसन अभी तक भारतीय टीम की तरफ से ट्वेंटी फॉर्मेट में टोटल सैंतीस टी ट्वेंटी मुकाबला खेल चुके हैं और उन सैंतीस टी ट्वेंटी मुकाबले की तैंतीस पारियों में बल्लेबाजी करते हुए तीन शतक और दो अर्धशतक की मदद से आठ सौ सत्तर रन भी बना चुके हैं। ऐसे में दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि संजू सैमसन भारतीय टीम के कितने खतरनाक ओपनर बल्लेबाज हैं। वहीं दोस्तों, इनके बाद दूसरे ओपनर बल्लेबाज की बात करें तो दोस्तों, दूसरे ओपनर बल्लेबाज के तौर पर अभिषेक शर्मा को भारतीय टीम के स्क्वाड में शामिल किया है। आपको बता दें कि अभिषेक शर्मा भी आप पूरी तरह से अपने फॉर्म में लौट चुके हैं, जो कि आप सभी ने साउथ अफ्रीका के टीम के खिलाफ आखिरी के दोनों ही टी ट्वेंटी मुकाबले में देख चुके थे। आपको बता दें कि जहां पर अभिषेक शर्मा ने साउथ अफ्रीका के टीम के खिलाफ तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में अपने बल्ले से शानदार अर्धशतकीय पारी खेले थे, तो वहीं चौथे टी ट्वेंटी मुकाबले में कुल अठारह गेंद को खेलकर दो चौके और पांच गगनचुम्बी छक्कों की मदद से छत्तीस रन की ताबड़तोड़ तपारी खेलकर भारतीय टीम को शानदार शुरुआत दिलाए थे। इनके अलावा दोस्तों, अभी तक अभिषेक शर्मा भारतीय टीम की तरफ से टी ट्वेंटी फॉर्मेट में टोटल बारह टी ट्वेंटी मुकाबला खेल चुके हैं और उन बारह टी ट्वेंटी मुकाबले की ग्यारह पारियों में ओपनिंग बैटल में बल्लेबाजी करते हुए एक शतक और एक अर्धशतक की मदद से दो सौ छप्पन रन भी बना चुके हैं। वही दोस्तों, अब मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज की बात करें तो दोस्तों, बीसीसीआई ने चार मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज को भारतीय टीम के स्क्वाड में शामिल किया है, जिसमें पहला नाम आता है भारतीय टीम के सबसे खतरनाक मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज तिलक वर्मा का। जी हां दोस्तों, तिलक वर्मा भारतीय टीम की कितने खतरनाक और धाकड़ बल्लेबाज हैं, ये तो आप सभी ने साउथ अफ्रीका की टीम के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में देख चुके हैं, जहां पर तिलक वर्मा ने अपनी विस्फोटक बल्लेबाजी से साउथ अफ्रीका के टीम के गेंदबाजों को धज्जियां उड़ाकर रख दिए थे। आपको बता दें कि तिलक वर्मा ने साउथ अफ्रीका के टीम के खिलाफ बैक टू बैक अपने बल्ले से शानदार शतकीय पारी खेलकर सभी को चौंका दिया है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि जहां पर तिलक वर्मा ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ तीसरे तेईस मुकाबले में एक सौ सात रनों की लाजवाब पारी खेली थे, तो वहीं चौथे तेईस मुकाबले में कुल सैंतालीस गेंद को खेलकर नौ चौके और दस गगनचुम्बी छक्कों की मदद से एक सौ बीस रनों की शानदार लाजवाब पारी खेलकर नाबाद लौटे थे। इनके अलावा दोस्तों, तिलक वर्मा ने अभी तक भारतीय टीम की तरफ से टी ट्वेंटी फॉर्मेट में टोटल बीस टी टी ट्वेंटी मुकाबला खेल चुके हैं और उन्हें बीस टी ट्वेंटी मुकाबले की उन्नीस पारियों में मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए दो शतक और दो अर्धशतक की मदद से छह सौ सोलह रन भी बना चुके हैं। वही दोस्तों, इनके बाद दूसरे मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज की बात करें तो दोस्तों, दूसरे मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज पर नाम आता है भारतीय टीम के कप्तान सूर्य कुमार यादव का। आपको बता दें कि सूर्य कुमार यादव भी भारतीय टीम के सबसे बेहतरीन और खतरनाक मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज में से एक है और कई मुकाबले में तो सूर्य कुमार यादव ने अकेले अपने दम पर भारतीय टीम को जीत भी दिला चुके हैं। हालांकि दोस्तों, साउथ अफ्रीका के टीम के खिलाफ सूर्य कुमार यादव का प्रदर्शन उतना कुछ खास नहीं रहा था, लेकिन दोस्तों हम सभी जानते कि सूर्य कुमार यादव भारतीय टीम के सबसे खतरनाक मॉडल जाते हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि सूर्य कुमार यादव ने अभी तक भारतीय टीम की तरफ से टी ट्वेंटी फॉर्मेट में टोटल अठहत्तर टी ट्वेंटी मुकाबला खेल चुके हैं और उन अठहत्तर टी ट्वेंटी मुकाबले की चौहत्तर पारियों में बल्लेबाजी करते हुए बाईस अर्धशतक और चार शतक की मदद से दो हज़ार पाँच सौ सत्तर रन भी बना चुके हैं। और इन आंकड़ों से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सूर्य कुमार यादव भारतीय टीम के कितने खतरनाक मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज हैं। वही दोस्तों, इनके बाद तीसरे मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज की बात करें तो तीसरे मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज के तौर पर रिंकू सिंह को भारतीय टीम की स्क्वाड में शामिल किया है। हालांकि रिंकू सिंह का भी प्रदर्शन साउथ अफ्रीका के टीम के खिलाफ कुछ खास नहीं रहा था, लेकिन साउथ अफ्रीका टीम के खिलाफ प्रदर्शन को छोड़ दें तो अभी तक रिंकू सिंह का प्रदर्शन भारतीय टीम की तरफ से खेलते हुए काफी लाजवाब रहा है और कई मुकाबले में तो अकेले अपने दम पर रिंकू सिंह ने भारतीय टीम को जीत भी दिल चुके हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि रिंकू सिंह ने भारतीय टीम की तरफ से तेईस टी ट्वेंटी मुकाबला खेल चुके हैं और तीस टी ट्वेंटी मुकाबले की बीस पारी में बल्लेबाजी करते हुए तीन अर्धशतक की मदद से पांच सौ सत्तर रन भी बना चुके हैं। वही दोस्तों, इनके बाद चौथे मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज की बात करें तो दोस्तों चौथे मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज के तौर पर रियान पराग को भारतीय टीम की स्क्वाड में शामिल किया है। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रियान पराग चोट की वजह से साउथ अफ्रीका के टीम के खिलाफ नहीं खेल पाए थे, लेकिन रियान पराग अब पूरी तरह से फिट हो चुके हैं, इसलिए रियान पराग को इंग्लैंड के खिलाफ चौथे मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज के तौर पर भारतीय टीम की स्क्वाड में शामिल कर लिया है, क्योंकि रियान पराग भारतीय टीम के सबसे युवा मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज में से एक है। खासकर रियान पराग आखिरी के कुछ ओवर में बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम को शानदार फिनिशिंग टच दिलाते हैं। वहीं दोस्तों, अब विकेट कीपर बल्लेबाज की बात करें तो दोस्तों बीसीसीआई ने दो विकेट कीपर बल्लेबाज को भारतीय टीम की स्क्वाड में शामिल किया है, जिसमें पहला नाम आता है संजू सैमसन का, जो कि ओपनर बल्लेबाज के तौर पर भी भारतीय टीम के स्क्वाड में शामिल किया गया है। जबकि दोस्तों विकेट कीपर बल्लेबाज की बात करें तो दोस्तों दूसरे विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर जितेश शर्मा पर भारतीय टीम के स्क्वाड में शामिल किया गया है, क्योंकि दोस्तों जितेश शर्मा भी भारतीय टीम के सबसे बेहतरीन विकेटकीपर बल्लेबाज में से एक है। वहीं दोस्तों अब ऑलराउंडर की बात करें तो दोस्तों बीसीसीआई ने तीन ऑलराउंडर को भारतीय टीम के स्क्वाड में शामिल किया है, जिसमें पहला नाम आता है भारतीय टीम के सबसे खतरनाक ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या का। आपको बता दें कि हार्दिक पांड्या भारतीय टीम के एक ऐसे खतरनाक ऑलराउंडर है जो किसी भी नंबर पर आकर अपने बल्ले से विरोधी टीम के गेंदबाजों के छक्के छुड़ाकर रख देते हैं और जब जब भारतीय टीम को विकेट की दरकार होती है, हार्दिक पांड्या अपनी गेंदबाजी से भारतीय टीम को विकेट दिलाने के लिए जाने जाते हैं, जो कि आप सभी ने साउथ अफ्रीका के टीम के खिलाफ T20 सीरीज में अच्छी चुके थे, जहां पर हम सभी को हार्दिक पांड्या का ऑलराउंड प्रदर्शन देखने को मिला था। आपको बता दें कि हार्दिक पांड्या ने अभी तक भारतीय टीम की तरफ से टोटल 109 T20 मुकाबला खेल चुके हैं और उन 109 T20 मुकाबले की छियासी पारियों में बल्लेबाजी करते हुए चार अर्धशतक की मदद से चौहत्तर रन भी बना चुके हैं, जबकि 109 मुकाबले की सत्तानवे पारियों में गेंदबाजी करते हुए टोटल सतासी विकेट भी अपने नाम कर चुके हैं। वहीं दोस्तों, इनके बाद दूसरे ऑलराउंडर की बात करें तो दोस्तों, दूसरे ऑलराउंडर के तौर पर अक्षर पटेल को भारतीय टीम की स्क्वाड में शामिल किया है। आपको बता दें कि अक्षर पटेल का भी प्रदर्शन साउथ अफ्रीका के टीम के खिलाफ काफी लाजवाब रहा था। खासकर अक्षर पटेल अपनी चतुराई भरी स्पिन गेंदबाजी से भारतीय टीम के लिए काफी लाजवाब का प्रदर्शन किए थे। हालांकि दोस्तों, जब जब अक्षर पटेल को बल्लेबाजी करने का मौका मिलता है, अक्षर पटेल अपने बल्ले से भी भारतीय टीम के शानदार प्रदर्शन करते हैं। वही दोस्तों, इनके बाद तीसरे ऑलराउंडर की बात करें तो तीसरे ऑलराउंडर के तौर पर नीतीश कुमार रेड्डी को भारतीय टीम के स्क्वाड में शामिल किया गया है। आपको बता दें कि नीतीश कुमार रेड्डी भी भारतीय टीम के सबसे युवा ऑलराउंडर में से एक है। वहीं दोस्तों, अब स्पिन गेंदबाजी की बात करें तो दोस्तों, बीसीसीआई ने स्पिन गेंदबाज के तौर पर दो स्पिन गेंदबाज को भारतीय टीम की स्क्वाड में शामिल किया है, जिसमें पहला नाम आता है भारतीय टीम के सबसे चतुर स्पिन गेंदबाज रवि बिश्नोई का। जी हां दोस्तों, रवि बिश्नोई भारतीय टीम के कितने बेहतरीन स्पिन गेंदबाज हैं, यह तो आप सभी ने एक बार फिर से साउथ अफ्रीका के टीम के खिलाफ T20 सीरीज में देख चुके थे। वहीं दोस्तों, इनके बाद दूसरे स्पिन गेंदबाज की बात करें तो दोस्तों, दूसरे स्पिन गेंदबाज के तौर पर वरुण चक्रवर्ती को भारतीय टीम के स्क्वाड में शामिल किया गया है। आपको बता दें कि जब से वरुण चक्रवर्ती भारतीय टीम में जब से वापसी किए हैं, वरुण चक्रवर्ती अपनी चतुराई भरी घातक गेंदबाजी से बड़े से बड़े बल्लेबाजों को चकमा देते हैं और साउथ अफ्रीका की टीम के खिलाफ भी भारतीय टीम को सीरीज जीतने में वरुण चक्रवर्ती का सबसे बड़ा योगदान रहा था। वहीं दोस्तों, अब तेज गेंदबाजी की बात करें तो दोस्तों, आपको बता दें कि बीसीसीआई तेज गेंदबाज के तौर पर अर्शदीप सिंह, मयंक यादव और हर्षित राणा को भारतीय टीम की स्क्वाड में शामिल किया है।